क्यों आज भी लोग विनोद खन्ना और ऋषि कपूर का गुरदासपुर पठानकोट का किस्सा नहीं भूल पाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील रावत और आप देख रहे हैं Aaj ki khoj channel. Bollywood star Rishi Kapoor के निधन से जहां पूरे देश में शोक की लहर है, वहीं गुरदासपुर के लोग भी उन्हें याद कर भावुक हो रहे हैं। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्वर्गीय विनोद खन्ना ने गुरदासपुर से संसदीय चुनाव लड़ा था, जिस दौरान ऋषि कपूर उनके हक में प्रचार करने के लिए गुरदासपुर पहुंचे थे। उस समय शहर के लोगों ने उनके स्वागत में पलक पावड़े बिछा दिए थे। आज शहर के लोग उनकी यादों में एक बार फिर से बह उठे हैं। इससे भी ज्यादा कभी ना भुला देने वाला वाकया पठानकोट के मॉडल टाउन का है, जब विनोद खन्ना उन्नीस सौ निन्यानवे में दूसरी बार प्रत्याशी बने थे। एक दिन पहले जहां विनोद खन्ना पर पत्थर बरसे थे, अगले दिन ऋषि कपूर ने वहीं रैली की थी। भाजपा के तत्कालीन ऑफिस इंचार्ज वरिष्ठ भाजपा नेता विजय वर्मा बताते हैं कि उनके गुरदासपुर आगमन को पूरी तरह से छिपा कर रखा गया था। वह उन्हें बाईपास से रिसीव कर सीधे अपने घर ले आए थे। इस बीच आसपास के लोगों को कहीं से भनक लग गई कि कपूर उनके घर आए हैं। उनके फैंस की भीड़ घर के बाहर एकत्र हो गई। छत से लोगों का अभिवादन स्वीकार किया। वह बताते हैं कि लोग इतने बेकाबू हो उठे थे कि उन्होंने उनके घर में पेड़, गमले और खिड़कियों के शीशे तक कपूर की झलक पाने के लिए तोड़ डाले। इस बात का पता चलने पर कपूर उनके घर की छत पर पहुंचे और वहां से लोगों को बड़े ही प्यार से अभिवादन स्वीकार किया। वह करीब आधा घंटे तक छत पर खड़े होकर लोगों से मिलते रहे। उनका स्वभाव इतना मधुर था कि ऐसा लगता था ऐसा लगता ही नहीं था कि वह एक बॉलीवुड के बड़े स्टार हैं। लोगों ने ऋषि कपूर की आत्मा की शांति की कामना की। ऋषि कपूर ने स्वर्गीय विनोद खन्ना के समर्थन में पहली रैली बहरामपुर रोड पर की। वहां पर लोगों ने उन्हें अथाह प्यार दिया। इसके बाद उन्होंने खन्ना के हक में बटाला और फतेहगढ़ चूड़िया में रैलियां की। ज्ञात रहे कि इन चुनावों में खन्ना भारी मतों से विजेता रहे। वर्मा ने कहा कि कपूर के निधन से वह एक बार तो स्तब्ध रह गए। उन्होंने दिवंगत आत्मा की शांति की कामना की। इसके अलावा जिला प्लानिंग बोर्ड की पूर्व चेयरपर्सन नीलम महंत, पूर्व जिला भाजपा प्रधान बालकिशन मित्तल, भाजपा राकेश ज्योति, जिला भाजपा प्रधान परमिंदर गिल आदि ने उनके निधन पर गहरा शोक जताया। ऋषि कपूर ने भाषण में कहा था, हम आ गए हैं, कोई कितना भी दम लगा ले, हम डरते नहीं। स्वर्गीय विनोद खन्ना से लंबे समय तक करीब से जुड़े रहे पवन शर्मा बताते हैं कि उन्नीस सौ निन्यानवे में विनोद खन्ना दूसरी बार गुरदासपुर से चुनाव लड़ रहे थे और कांग्रेस के धुरंधर नेता सुखवंत कौर भिंडर से तगड़ा मुकाबला था। प्रचार सभाओं के दौरान शहर में मॉडल टाउन में एक सभा में पहुंचे विनोद खन्ना पर कांग्रेसियों ने पथराव कर दिया और उन्हें वहां से निकल जाना पड़ा। बाद में कांग्रेसी नेता जंग बहादुर बेदी समेत कुछ अन्य लोगों पर विनोद खन्ना पर पथराव का केस भी दर्ज किया गया था। अगले ही दिन ऋषि कपूर विनोद खन्ना के प्रचार को पठानकोट पहुंचे और उन्होंने हिम्मत दिखाते हुए मॉडल टाउन में उसी जगह पर शाम को चुनावी सभा रखी। भाषण में देते हुए फिल्मी अंदाज में ऐलान किया कि हम आ गए हैं और किसी से डरते नहीं और कोई कितना भी दम लगा ले। बाद में पटेल चौक, भद्रोहा और रामलीला ग्राउंड के पास भी सभाएं कराई गई। डॉक्टर संजय शर्मा बताते हैं, ऋषि कपूर विनोद खन्ना के चुनाव कार्यालय स्थल हाउस भी गए, जहां संजय ने उनके साथ फोटो भी खिंचवाई और उसे बीस साल के बाद भी सहेज के रखा है। उस समय के भाजपा से सरकार में जंगलात मंत्री रहे मास्टर मोहनलाल भी ऋषि कपूर के उस चुनावी दौरे को याद करते हुए कहते हैं कि वह जितने ग्रेट आर्टिस्ट थे उतने ही जिंदा दिल भी थे और हंसी मजाक भी खूब करते थे। आर्टिस्ट समी चौधरी, मनु शर्मा, शायर रवि कुमार का कहना है कि ऋषि कपूर अपने जिंदा दिल अभिनय के लिए याद किए जाते रहेंगे। दोस्तों, आप ऋषि कपूर और विनोद खन्ना की दोस्ती के बारे में, साथ ही गुरदासपुर और पठानकोट के इस इंसिडेंट के बारे में क्या अपने विचार रखते हैं, प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye. Vande Mataram.